लाइफ सिटीज की नाइट बुलेटिन दन भर बिहार में आपका स्वागत है और पट्ना के बाड में सब इंस्पेक्टर कुमारी गोली पीम सीच में आडमिट बरते क्राइम पर घिरी डिप्टी सीएम रेनु देवी तेजस्वी रे नितीश पर साधा निशाना निउस बुलेटिन में आगे हैं मंत्री राम सुरत राय ने लगाया जनता दर्बार वी टी आर में बात की मौत से प्रशासन हैरत में मुदफरपुर में लाकों की चोरी साथी जिलों की अन्य खबरे हैं और अब खबरे विस्तार से सबसे पहले गुड निउस बिहार आज फिर गौरवानवित हुआ है प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने बिहार को अपने मन की बात में महतपुर्ण जगा दी है उन्होंने सिवान की बेटी प्रियंका पांडे और मुंगेर के लाल जैराम विपलब की खुलकर तारीफ की दोनों की भूरी भूरी प्रशनसा की प्रियंका पांडे ने रास्ट्रोपती डॉक्टर राजिंदर प्रशात की जनम भूमी तो जैराम वफलब ने तारापूर के शहीदों की प्रती ध्यान आक्रिस्ट कराया दोनों ने नमो एप पर पीम नरेंदर मोदी को संदेश भीजा था जिसे पीम ने काफी गंभीरता से लिया आज जब मन की बात का प्रसारण हुआ तो इसमें पीम नरेंदर मोदी ने सिवान की प्र्यंका और मुंगेर की जैराम की प्रशंसा करते नहीं थके साथी पीम ने तारापूर में हुए शहीदों को नमन किया बिहार की नालंदा में दोसगे भायों की हत्या फिर से की गई है बिहार में बड़ी वारदात हो गई है आज अपरादियों ने नालंदा में दोसगे भायों की गला काट कर हत्या कर दी मारे गए दोनों युवक बिंद्धाना शेतर के लोविपूर पंचायत के रसलपूर गाउनिवासी विजेंदर पासवान के पुत्र थे उनकी पहचान 27 वर्षिये भोला पासवान और 24 वर्षिये टुटु पासवान के रूप में हुई है रसवारदात से मृतिकों के घर में कुहरा मच गया है दोनों भाईयों के तीन-तीन संताने हैं वो दोनों एक ही ओट उपर ड्राइवर वक खलासी का काम करते थे पुलिस मामले की छान बीन कर रही है किसी की गिरफतारी फिलहाल नहीं हुई है पटना में अपराधी नहीं मान रहे हैं वो क्राइम पर क्राइम करते जा रहे है इंडिगो मैनेजर रुपेश तिंकी हत्या के अब तीन सप्ता होने को है लेकिन अब तक कोल ठोस नतीजा सामने नहीं आया इसे बीच बाड में अपराधियों ने पुलिस वाले को ही इस बार निशाना बना लिया है अपराधियों ने सब इंस्पेक्टर विनै कुमार सिंग को गोली मार दी उन्हें गंभी रूप से PMCH में इलाज के लिए अडमिट कराया गया है घटना के समय विनै कुमार सिंग बाड स्टेशन परीसर में यात्रियों की सुरक्षा के लिए तैनाथ है तबी वहां मौझूद तीन बदमाशों में से एक ने उन्हें गोली मार दी इसके पहले बदमाशों ने सब इंस्पेक्टर की बहस भी हुई थी बिहार की डिप्टी सीम रेनु देवी आज मीडिया के सवाल पर खुद ही गिर गई उन्होंने अपने ही सरकार पर निशाना साथ दिया दरसल बाड में सब इंस्पेक्टर को अपरादियों ने गोली मार दी है और इस पर पटना में डिप्टी सीम रेनु देवी से मीडिया ने सवाल कर दिया तब डिप्टी सीम ने बिहार में बढ़ते क्राइम को शर्मनाग बताया बाड की घटना पर उन्होंने कहा कि जो भी हुआ वो बहुत ही शर्मनाग है ऐसा नहीं होना चाहिए हलाकि उन्होंने बाद में ये भी कहा कि अधिकारी पूरे मामले की जाज कर रहे हैं कोई भी दोशी नहीं बचेगा बिहार में बढ़ते क्राइम को लेकर के एक बार फिर विपक्ष ने एंडिये सरकार को घेरा है बाड में सब इंस्पेक्टर को गोली मारे जाने की घटना के बावत नेता प्रतिपक्ष निजस्वी यादव ने मुख्यमंत्री नितीश कुमार पर सीधा हमला बोला है साथी डिप्टिसीम रेडू देवी के शर्मनाग वाली बयान पर भी चुटकी ली है नेता प्रतिपक्ष नितीश कुमार राजी में दलीतों को सुरक्ष प्रदान करने में पूरी तरह से अक्षम साबित हुए है ग्रेव विवाग मुख्यमंत्री के पास ही है लेकिन पूरे प्रदेश में अपराधियों का तांड़ जारी है आए दिन हत्याए हो रही है जनता सहमी हुई है उन्होंने दोरों मृतकों के परिवार के एक एक सदस्ते को सरकारी नौकरी तथा 25 पच्छिस लाक रुपए की आर्थिक मदद देने की मांग की है जेरियो मलसी वपूर्व मंत्री नीरज कुमार ने आज नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादब पर तीखा हमला किया और उन्हें भाड़े का ग्यानी बताया दरसल तेजस्वी ने अपने ट्वीट में बिहार के प्रतम मुख्य मंत्री डॉक्टर स्रीकृष्ण सिंग को नमन किया लेकिन उनकी जगा स्वर्गिय अनुग्रा नारायन सिंग का फोटो पोस्ट किया इसी पर नीरज कुमार ने निशाना साधा उन्होंने तेजस्वी के ट्वीट को टैक करते वे लिखा भाड़े का ग्यान ने किया वस्फोट लेकिन गुनागार आप ही मान जाएंगे राजन्यतिक परेटग कैसे जानेंगे कि बिहार के महापुर्शों को आप तो भरष्ट अचारी जेल में बंद अपराधी को ही जानते हैं बिहार सरकार के मंतरी राम सूरत राई ने मुदफरपूर में अपने आवास पर आज जनता दरवार लगाया उन्होंने जनता दरवार में आयलोगों की समस्याइं सुनी साथी यता संबब समधान करने का अश्वासन दिया मौके पर मौजूद संबंदित अधिकारियों को इस बावत कई निर्देश दी और कहा कि जनता की समस्याओं को ततकाल दूर किया जाएगा और अब जिलों की खबरे मुदफरपूर में चोरों का आतंक बढ़ गया है ताजा मामला जिले के काटी शेत्र का है यसुदा मट गाओं में देराज चोरों ने दो घरों को खंगालते वे लाकों की संपती वहां से चुरा ली चोर चट के रास्ते घर में घुसे थे जिस कमरे में घरवाले सोई हुए थे उस कमरे को बाहर से लौक कर दिया इसके बाद उन लोगों को घटना की भनक तक नहीं लगी और चोर आराम से गहने वक्याश समेट कर वहां से चलते बने पश्चिम चंपारन में काफी फेमस जगह है वी टी आर यानि की वालमिकी टाइगर रिजर्व ये बागों के लिए सबसे मुफी जगह माना जाता है लेकिन यहां रह रहे एक बाग की मौत हो गई इससे वी टी आर प्रशासन हैरत में है खास बात यह है कि दो दिन पहले ही यूपी में बागों के सुरक्षा को लेकर देश के सभी टाइगर रिजर्व के शेत्र निदेशकों की बैठक हुई थी इधर वी टी आर के शेत्र निदेशक एचके राई ने बताया कि पोस्ट मॉटम में बाग के बकरी खाने का साक्ष मिला है हलाकि बागों के आपसी भिड़न से भी इसकी मौत का कारण हो सकता है बहराल पोस्ट मॉटम रिपोर्ट के आने का इंतजार किया जा रहा है और अंत में है सिक्षा की खबरे कल से इंटर्मीडियर परिक्षा का महायग्य शुरू हो रहा है एक फरवरी से शुरू होने वाली ये परिक्षा आगामी तेरा फरवरी तक चलेगी इस बार इसमें लगभग साड़े तेरा लाग परिक्षार्थी शामल होंगे खास बात ये है कि शुत लहरी को देखते वे बिहार बोड ने परिक्षार्थियों को जूता मौजा पहन कर आने की जूट दे दी है बोड ने साफ कहा है कि ये नियम सिर्फ इस साल के लिए बदला गया है हर दिले में चार-चार मॉडल परिक्षा केंदर बनाए गये है पर कार बोड के कंच्रोल रूम के फोन नंबर पर 0612-223-009 तथा फैक्स नंबर 0612-222-575 पर शिकायत की जा सकेगी